Hello friends, D K Sinha this side. इस वीडियो में हम TCS share के पोटेंशियल को अनलॉक करने की कोशिश करें। TCS के शेयर की fundamental insights लेंगे और उसके बाद चलेंगे प्राइस चार्ट के ऊपर में, जहां TCS share की multi time frame technical analysis के आधार पे प्राइस एक्शन को समझेंगे एंड पोटेंशियल price target को निकालने की चेष्टा। करंट सिनेरियो में भारतीय शेयर बाजार बहुत अधिक वोलेटाइल है और अगर हम भारतीय शेयर बाजार की वोलेटिलिटी को देखें रिसेंट टाइम में तो ग्लोबल मार्केट के कंपैरिजन में काफी अधिक है। तो ये एक मार्केट स्पेसिफिक सिचुएशन है, शायद जनरल इलेक्शन के कारण ये ऐसा हो रहा है। तो ऐसे वक्त पे हम सभी स्टॉक मार्केट के जो पार्टिसिपेंट हैं उन्हें कॉशियस अप्रोच लेना अत्यंत आवश्यक। अगर हम ट्रेड करते हैं तो ऐसे स्टॉक का चयन करना जो फंडामेंटली साउंड बिजनेस के हैं और उनका चार्ट फॉर्मेशन अच्छा है और वो कंपैरेटिवली लेस वोलेटाइल, कम से कम बीटा उनका वन से कम होना चाहिए ताकि हम अपने रिस्क को अपने कंट्रोल में रख सकें और बाकी risk management, money management, position sizing proper तरीके से करना चाहिए ताकि कोई डिसास्टर ना हो। और जब मार्केट इलेक्शन के बाद स्टेबलाइज हो जाएगा तो फिर रिस्क प्रोबेबली कम हो जाए। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले स्टॉक का एक ओवरव्यू लेते हैं। इसके पायस्ट्रॉकी स्कोर को देखें तो वो सिक्स है आउट ऑफ नाइन। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि एक एवरेज फाइनेंशियल वाली कंपनी। अगर इसके रिलेटिव परफॉर्मेंस को देखें तो पिछले तीन महीने में इस स्टॉक ने 10.2% से निफ्टी 50 जो हमारा फ्रंटलाइन इंडेक्स है उसको आउट परफॉर्म किया है। यहीं अगर इसकी रिलेटिव स्ट्रेंथ को देखें कि पिछले तीन महीने में इसने सेक्टर को भी या इंडस्ट्री को भी 2.4% से आउट परफॉर्म किया है। तो रिसेंट टाइम में इसका परफॉर्मेंस जो है स्टॉक का वो एक आउट परफॉर्मिंग स्टॉक रहा है।
वहीं अगर इसकी वोलेटिलिटी को चेक करें तो इसका बीटा जो है सिर्फ 0.48 है एक साल का अगेंस्ट निफ्टी 50, और वहीं तीन महीने में वोलेटिलिटी है 0.75। इसका तात्पर्य है कि यह काफी कम वोलेटाइल स्टॉक है और इसीलिए कंपैरेटिवली लेस रिस्की। TCS का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, चलिए इसको देखने की कोशिश करते हैं। तो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो बहुत शानदार है 49.5%, जबकि इंडस्ट्री का जो मीडियन है वो है 15.6%। रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो इसका है 28.9%, जबकि इंडस्ट्री का मीडियन है ओनली 10.4%। अब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करते हैं तो आरओसी जो इसका है शानदार है 58.1%, जबकि तीन साल पहले ये 45.6% था, तो इसमें भी इंप्रूवमेंट होता हुआ नजर आ। जब भी हम किसी कंपनी के स्टॉक में निवेश करते तो आगे एस्टिमेटेड ग्रोथ क्या है, ग्रोथ का फोरकास्ट क्या है, ये जानना जरूरी हो जाता है। तो TCS का जो अर्निंग ग्रोथ फोरकास्ट है, तो एनुअल अर्निंग ग्रोथ फोरकास्ट है 10% का, जबकि इंडस्ट्री का है 11.8%, तो करीब करीब सेम नजर आ रहा है। वहीं रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो 8.3% है, इंडस्ट्री का 8.5% है। तो मोर और लेस TCS का जो ग्रोथ फोरकास्ट है वो at par with the industry ही नजर आ रहा है। लेकिन अगर फ्यूचर में रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो वो एस्टिमेटेड है तीन साल के दौरान 47.9%, जबकि इंडस्ट्री का है 15.6%। ये काफी अट्रैक्टिव नजर आ रहा है। क्या TCS अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड पे करती है? तो इसका करंट डिविडेंड यील्ड जो है 1.6% है। जैसे हम बोलते हैं कि किसी स्टॉक में अगर निवेश करें और हमें डिविडेंड मिल जाए तो सोने पे सुहागा होता है। भविष्य में ये डिविडेंड का जो एस्टिमेट है वो ग्रो कर सकता है, 2.8% इसका डिविडेंड यील्ड भविष्य में होने की संभावना है। अब कंपनी का फाइनेंशियल हेल्थ चेक करते हैं तो डेट इक्विटी रेशियो जो है इसका वो 0% है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि TCS एक डेट फ्री कंपनी है, तो फाइनेंशियली साउंड कंपनी नजर आ रही है। अब एक नजर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे डालते हैं तो लास्ट रिपोर्टिंग क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है, 72.3% से अब होल्डिंग हो गई है 72.41%। वहीं म्यूचुअल फंड में पिछले रिपोर्टिंग क्वार्टर में बाइंग आती हुई नजर आई है, तो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी इस स्टॉक को बाई करते हुए नजर आ रहे हैं, जो ट्रेंड हमें इंडिकेट करता है।
तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं स्ट्रेट अवे प्राइस चार्ट पर, जहां TCS share की multi time frame technical analysis करते हैं, प्राइस एक्शन को समझते हैं और price target निकालने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
अब हम रेफर कर रहे हैं TCS के मंथली प्राइस चार्ट को एनएससी के ऊपर में। जब मार्केट 15 मार्च 2024 को क्लोज हुआ तो इसकी क्लोजिंग प्राइस है 4219.25। पहले मैं ये दर्शकों को बताना चाहूंगा कि इस चैनल के ऊपर में TCS के ऊपर में काफी वीडियो आए हैं, लेकिन लास्ट वीडियो जो आया था वो फरवरी 2023 में आया था, तो करीब 12-13 महीने हो गए हैं उस वीडियो को आए हुए। उस समय पे प्राइस करीब 3400 पे थी और अभी ये 4200 के ऊपर में ट्रेड हो रही है। तो अगर हम देखें कि इस स्टॉक ने उस वक्त से अभी तक में कितना रिटर्न दिया है, तो इसको निकालते हैं, अराउंड 22% का इस स्टॉक ने रिटर्न दिया है। अब यहाँ पे प्राइस एक्शन को हम समझते हैं। ब्रॉडर मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है? Higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। इसके अलावा सिग्निफिकेंट बात क्या है कि जब भी इसमें एक साइजेबल करेक्शन होता है, जब भी डीपर करेक्शन होता है, तो प्राइस ईएमए 55 के ऊपर में सपोर्ट लेती है। यहां देखिए प्राइस ने ईएमए 55 पे सपोर्ट लिया। इसके अलावा एक और चीज है कि यहां पर देखिए प्रायर एक पैराबोलिक राइज था और उसके बाद में करेक्शन की शुरुआत हुई, लेकिन अब क्या हुआ है, यहां अगर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच दें तो ये देखिए कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है, जो कंटिन्यूएशन चार्ट पैटर्न है विथ रिस्पेक्ट टू ये प्रायर जो इंपल्सिव वेव है इसके अनुसार। तो इसका मतलब अभी इसमें ऊपर जाने की संभावना काफी प्रबल है। पहले एक नजर हिस्टोरिकल प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए last well defined impulsive wave ये वाली है, ये वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है और उसके बाद में ये प्राइस में कंसोलिडेशन हुआ और करेक्शन हुआ। तो अगर हम इस लास्ट इंपल्सिव वेव को एक बेस बना के टारगेट को प्रोजेक्ट करें तो हम क्या देखते हैं, इसने 161.8% एक्सपेंशन के टारगेट को अचीव किया और उसके बाद में ये करेक्शन हुआ। तो इसका मतलब ये करेक्शन जो था ये एक्सपेक्टेड था। वेव एनालिसिस के अनुसार हम पहले से बता सकते थे कि बहुत बड़ी संभावना है कि ये करेक्शन जो यहां पर शुरुआत हुई, ये करेक्शन होने की संभावना है।
अब अगर ये 161.8% एक्सपांशन तक जाता है तो अब प्रायर इंपल्सिव वेव क्या है? ये वाली प्रायर इंपल्सिव वेव है। तो इसके अनुसार अगर हम हिस्टोरिकल प्राइस एक्शन के अनुसार अगर हम टारगेट निकालें तो चलिए इसे प्रोजेक्ट करते हैं। ये लास्ट इंपल्सिव वेव है, इसे हम प्रोजेक्ट करते हैं तो इसका टारगेट 161.8% का जो टारगेट आता है वो आता है 6723 के आसपास में। इस लेवल को पहले एक बार मार्क कर लेते हैं। ये लेवल मैंने इसे मार्क कर लिया और इसे मैं राउंड ऑफ कर देता हूं। 6700 मैंने इसको मार्क कर दिया। कोऑर्डिनेट को फिक्स कर देते हैं 6700। ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है और पहला टारगेट कहाँ होगा? ये लेवल पे होगा। 127.2% एक्सपेंशन लेवल का टारगेट पहला टारगेट होगा। This is what the wave analysis indicates. तो इसको भी मार्क कर लेते हैं। ये लेवल आता है 4950। 4950 के लेवल को भी मार्क कर लेते हैं। तो ये हमारे पास एक गाइडलाइंस मिल गई कि क्या पॉसिबल टारगेट इसके हो सकते हैं। अब यहां पर देखिए कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचता हूं। ये देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस का रिजेक्शन, प्राइस का रिजेक्शन और ये ब्रेकआउट हुआ। तो एक टारगेट और निकल सकता है कप एंड हैंडल के अनुसार। चलिए उसे निकालने की चेष्टा करते हैं। तो ये कप एंड हैंडल का मैंने ये हाइट नापा और इसे मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूँ। 100% एक्सपांशन का जो टारगेट आता है 4700 का आता है। इसका मतलब कप एंड हैंडल के अनुसार ये 4700 तक जाने की संभावना है। अब हम सभी जानते हैं कि किसी भी चार्ट पैटर्न के जो टारगेट होते हैं वो मिनिमम एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्टिव होती हैं। तो टारगेट्स जो हैं कई प्रकार से निकालने का पर्पस ये था कि कम से कम ये पता लग रहा है कि इसमें ऊपर जाने का कुशन है। क्या यहाँ पर हम कोई ट्रेंड लाइन खींच सकते हैं? तो देखिए मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन खींच रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। ये मैंने एक ट्रेंड लाइन खींची। ये ट्रेंड लाइन क्या इंडिकेट करती है? प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट और प्राइस का सपोर्ट। तो ये ट्रेंड लाइन में मल्टीपल टच पॉइंट्स हैं और प्राइस इसे रिस्पेक्ट कर रही है नवंबर 2016 से। तो काफी लंबा समय हो गया है। तो ये एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन है जो डायनेमिक सपोर्ट के रूप में एक्ट कर रही है। तो ये ट्रेंड लाइन हमें मदद कर सकती है ट्रेंड को राइट करने में एंड स्टॉप लॉस को ट्रेल करने में, रिस्क को मैनेज करने में। अब एक नजर मोमेंटम इंडिकेटर्स पे डालते हैं। तो यहां पर आप देखिए फोर्स इंडेक्स जो है बुलिश टेरिटरी में है, इसके अलावा आरएसआई देखिए 60 के ऊपर है और जब ये साइडवेज मूवमेंट था, जब ये कप एंड हैंडल बन रहा था तो ये 60 के ऊपर जाने में स्ट्रगल कर रहा था। तो कहीं ना कहीं बुलिश स्विंग का ब्रेकआउट है 60 लेवल के ऊपर में। स्टोकास्टिक भी बुलिश है। स्टोकास्टिक हम सभी जानते हैं ओवर एक्सटेंडेड रहता है जब मार्कअप फेज में मार्केट रहता है। चलिए अब चलते हैं वीकली प्राइस चार्ट में और इस एनालिसिस को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ वीकली प्राइस चार्ट में अगर हम देखें तो ये ट्रेंड लाइन और ये हॉरिजॉन्टल लाइन, तो असेंडिंग ट्रायंगल का भी ब्रेकआउट है। और असेंडिंग ट्रायंगल का ब्रेकआउट कब होता है? जब market structure higher highs and higher lows का होता है। इसका मतलब बुल्स कंट्रोल में नजर आ रहे हैं इस स्टॉक में। अब यहां पर हम थोड़ा सा प्राइस एक्शन को फाइन ट्यून कर सकते हैं। ये देखिए मैंने फाइन ट्यून किया, यहां पर देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस था, यहां प्राइस का रेजिस्टेंस था, यहां प्राइस ने स्ट्रगल किया और अब इसका एक डिसाइसिव ब्रेकआउट हो चुका है। तो ये कहीं ना कहीं काफी लंबे समय के रेजिस्टेंस को इसने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया है और एक अच्छा खासा राउंडिंग पैटर्न का निर्माण हुआ है। अब इस राउंडिंग पैटर्न को जो हमने प्राइस को फाइन ट्यून किया, इसके अनुसार टारगेट निकालते हैं। तो देखें टारगेट कहाँ आता है, तो टारगेट इसका आता है 4840। अब आप देखिए पहला टारगेट हमने 127.2% एक्सपेंशन पर निकाला 4950। तो हम बोल सकते हैं कि ये स्टॉक ऊपर जाने के लिए तैयार नजर आ रहा है। अब चलिए मोमेंटम इंडिकेटर को देखते हैं वीकली चार्ट में। तो यहां भी देखते हैं आरएसआई 60 के ऊपर में है, मोमेंटम अच्छा है, फोर्स इंडेक्स भी बुलिश है। तो हमने देखा मंथली चार्ट में और वीकली चार्ट में दोनों में मोमेंटम अच्छा नजर आ रहा है TCS के शेयर पर। अब चलिए बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में ताकि रीसेंट प्राइस एक्शन को हम समझ सकें। अब यहाँ पर डेली प्राइस चार्ट में अगर हम देखें तो ये थोड़ा सा पहले पीछे जाते हैं। यहाँ देखिए ये एक डाउन ट्रेंडिंग मूव में आ गया था। डाउन ट्रेंडिंग मूव में प्राइस सारे क्रिटिकल मूविंग एवरेजेस के नीचे ट्रेड हो रही थी। यहाँ पर, अ, EMA 55 ने, अ, SMA 144 को क्रॉस अंडर कर लिया था और उसके बाद जब भी डाउन ट्रेंडिंग मूव होता है तो हमें डबल बॉटम पैटर्न मिल गया, रिवर्सल चार्ट पैटर्न। और यहाँ पर देखिए अगर हम इसको ऐसे ड्रॉ करें तो आपको कई चार्ट पैटर्न यहाँ नजर आएंगे। अब यहाँ पर देखिए, अ, प्राइस का स्ट्रक्चर क्या है। प्राइस का structure nice higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। रिसेंट टाइम में प्राइस जब भी करेक्ट हो रही है EMA 55 और EMA 21 के जोन में आती है और उसके बाद बाउंस बैक करती है और नया हाई बनाती है। बार बार कंटिन्यूएशन चार्ट पैटर्न बन रहा है, या इसे बुलिश फ्लैग बोले या फिर कप एंड हैंडल पैटर्न बोले, या फिर cup and handle pattern daily chart में भी नजर आ रहा है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि ओवरऑल स्ट्रक्चर इसका पॉजिटिव है, और अब मोमेंटम को चेक करते हैं डेली प्राइस चार्ट में, तो यहाँ देखिए फोर्स इंडेक्स बुलिश टेरिटरी में है, आरएसआई 60 के ऊपर में है। तो इसका मतलब है कि डेली चार्ट में, मंथली चार्ट में और वीकली चार्ट में मोमेंटम अच्छा नजर आ रहा है। हमने फोर्स इंडेक्स को भी चेक किया और आरएसआई जो कि एक मोमेंटम इंडिकेटर है जिसका काफी इस्तेमाल हम इस चैनल में करते हैं, वो सारे बुलिश नजर आ रहे हैं। क्या यहाँ पर हम कोई ट्रेंड लाइन खींच सकते हैं? ये देखिए मैंने एक ट्रेंड लाइन खींचा। ये ट्रेंड लाइन क्या इंडिकेट करती है कि शॉर्ट टर्म में ये ट्रेंड लाइन एक डायनेमिक सपोर्ट के रूप में काम कर रही है, मल्टीपल सपोर्ट है। अगर यहाँ देखें एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचें तो यहाँ फिर से कंटिन्यूएशन पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। तो अगर हम प्रायर इंपल्सिव वेव को देखें और शॉर्ट टर्म का टारगेट निकालने की कोशिश करें तो ये एक वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है। तो चलिए इस इंपल्सिव वेव के हिसाब से शॉर्ट टर्म में जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर होते हैं उसके अनुसार क्या टारगेट निकल के आ रहा है, तो ये आप देखिए करीब करीब इसने 127.2% का एक्सपांशन का टारगेट अचीव कर लिया है और इसीलिए प्राइस पिछले तीन चार दिनों से कहीं ना कहीं 127.2% के ऊपर नहीं जा पा रही है। तो जैसे ही प्राइस एक लेवल मैं बताता हूं 4241 के ऊपर में ट्रेड होने लगेगी तो इसका अगला टारगेट शॉर्ट टर्म में होगा 4370 के आसपास का। कहने का तात्पर्य है कि शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए भी सूटेबल नजर आ रहा है, पोजिशनल व्यू भी ले सकते हैं जहां पे हम एक स्ट्रेटजी बना सकते हैं ट्रेंड को राइट करने की और स्टॉप लॉस को ट्रेल करने। सो, अगर आपने पूरे वीडियो को देखा है तो TCS के बारे में काफी जानकारी मिल चुकी होगी। अब आप स्वयं भी एनालिसिस कीजिए और आपके कमेंट्स का हमें कमेंट सेक्शन में होगा बेसब्री से इंतजार। देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे अति।